नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको स्वस्थ बनाने के विषय में, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विषय में। गठिया रोग से परेशान हैं तो अपनाएं ये घरेलू उपाय, 100% ठीक होगा आपका दर्द। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने हमारे YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल आइकॉन है आप उसके ऊपर क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि इससे आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहेगी, जिसे देखकर आप अपने लिए फायदा उठा सकते हैं। तो आइए दोस्तों, अब बात करते हैं अपने टॉपिक की। गठिया एक ऐसा रोग है जो बढ़ती उम्र के लोगों को अपनी चपेट में ले ही लेता है। भारत ही नहीं बल्कि दुनिया भर में इसके रोगी हैं। जोड़ों में दर्द, अकड़न और सूजन इसके सामान्य लक्षण हैं। मगर गठिया बढ़ जाए तो रोगी का चलना फिरना दूभर हो जाता है। इसका सबसे ज्यादा असर घुटनों और रीढ़ की हड्डी पर होता है। इसके अलावा उंगलियों के जोड़ों, कलाई, कूल्हों, घुटनों और पैरों के जोड़े पर असर डालने के साथ साथ मसल्स, ऊतकों पर भी प्रभाव डालता है। आम समस्या बनी गठिया का घर पर ही आसान तरीके से उपचार किया जा सकता है। जरूरत है तो सिर्फ जानने की, जिससे रोगी को काफी राहत मिलेगी। तो आइए दोस्तों, जानते हैं गठिया को ठीक करने के कुछ घरेलू उपाय जो आपको काफी राहत देंगे और आपको अपने घर में ही मिल जाएंगे। आलू का जूस। कच्चे आलू का जूस गठिया के उपचार में सबसे अधिक कारगर है। यह सदियों से किया जाने वाला देसी उपचार है। आलू के जूस को निकालने के लिए उसे बिना छीले ही पतले पतले टुकड़ों में काट लें। इसके बाद इन टुकड़ों को पानी से भरे एक बड़े गिलास में रात भर के लिए ढककर रख दें। सुबह खाली पेट इस पानी का सेवन करें, आपको बहुत अधिक लाभ मिलेगा। सब्जियों का जूस। हरी सब्जियों का एक कप जूस रोजाना पीने से गठिया में काफी राहत मिलती है। इसके लिए कुछ हरी पत्तेदार सब्जियों को चुकंदर और गाजर के साथ मिलाकर इसका जूस निकाल कर पिएं। इसके अलावा एक कप पाइनएप्पल का जूस भी गठिया में आराम पहुंचाता है। तिल के बीज। 1/4 कप पानी में तिल को रात भर भिगोकर रख दें। सुबह खाली पेट इस पानी को भीगे हुए बीजों के साथ पी लें। यह उपचार जोड़ों के दर्द में अत्यंत लाभकारी साबित होता है। लहसुन। लहसुन भी गठिया का कारगर उपचार माना जाता है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाया जाता है जो इस बीमारी के उपचार में काफी असरदार होता है। आमतौर पर लहसुन खाने में तो इस्तेमाल होता ही है, मगर इसे पकाकर खाने के साथ साथ कच्चा भी खाया जाता है। इसके अलावा ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है। केला।
केले में विटामिन बी मुख्य रूप से पाया जाता है और विटामिन बी गठिया के उपचार में अधिक असरदार माना जाता है। गठिया के रोगी को उपचार के लिए 3 से 4 दिन तक रोजाना सिर्फ केला खिलाया जाता है। इसमें एक दिन में रोगी 7 से 8 केले रोजाना खाता है। मूंग की दाल का सूप। यह सूप जोड़ों के दर्द में सीधा फायदा पहुंचाता है। इसे तैयार करने के लिए 1 चम्मच मूंग की दाल को लहसुन की 2 कलियों और 1 कप पानी में मिलाया जाता है। इसे दिन में 2 बार लेने से जल्द राहत मिलेगी। कड़वी सब्जियां खाएं। करेला, सहजन की फलियां और नीम के फूल गठिया के इलाज में काफी कारगर होते हैं। इनकी सब्जी बनाकर खाएं। कोशिश करें कि इसे बहुत भूने नहीं और अगर अधकच्ची सब्जी हो तो बहुत ज्यादा असरदार होती है। कैस्टर ऑयल, इस ट्रीटमेंट को एक स्पेनिश डॉक्टर ने इजाद किया था। 2 चम्मच कैस्टर ऑयल को गर्म करके 1 गिलास संतरे के जूस में मिलाकर रोजाना सेवन करें। इसे रोजाना नाश्ते से पहले लें और तब तक लें जब तक बीमारी पूरी तरह से खत्म न हो जाए। इस दवा का उपयोग सन 1990 में एक अमेरिकन डॉक्टर ने शुरू किया जिसका नाम टेलर था। उसने अपने मरीजों को सलाह दी, इसका सेवन पहले 3 हफ्ते करें, इसके बाद अगले 3 हफ्ते से छोड़ दें, इसके अगले 3 हफ्ते फिर इसे लेना शुरू करें। ऐसा करने से मरीजों को बहुत अधिक लाभ मिला। लेकिन इस प्रक्रिया को अगर इसी तरह से दोहराकर इस्तेमाल नहीं किया गया तो लाभ नहीं होगा। तो दोस्तों, आप भी इन उपायों का प्रयोग करके अपनी गठिया की बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।